दोस्तो नमस्कार आदाब सिस्सिकाल चैट विद सुइंद्र वच्स के नए एपिसोड में आप सब का स्वागत है आपने एक नाम बार बार लिखा और जैसे ही हमने उनका वीडियो डाला कमिंग सून के वीडियो पे दस हाजार से ज़्यादा विव आ गए उससे ये मालम चलता है कि वो यूट्यूब पे कितना फेमस है और स्पेशली यूथ उनको कितना प्यार करता है आज हम सब लोग मिलके स्वागत करें प्रेरित हो प्रेरणा लें आज के हमारे मेवान है अनुद सरमा जो यूथ आईकोन है और बहुत कम उबर में बड़े बड़े उन्होंने जिनले गाड़ दिये हैं स्वागत करें अनुद सरमा जी चाट विडिस्रिद्दर वस्में आ तो आपको देखके ऐसा लगता है जैसे नेटवर्किंग के बपी लारी जैसे आपने कुछ वेस्वूसा बना दिया है यह मेरा क्या सौक था पहले से नेट्रू मार्केटिंग में आने से पहले सौक था तो सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं सर मुझे आपने यहां पर इन्वाइट किया यह मेरे लिए बहुत बड़ी सौबागे की बात है और मेरा कोई नेट्रू मार्केटिंग में कोई बहुत लंबा भवी सा नहीं है अभी मैं जो अभी सिर्व मेरे को साल के अंदर ही मुझे एक इंडिया के बहुत फैमेस चैनल चैट वी सुरंदर वस पे मुझे आने का मौका मिला है यह मेरे जैसे वक्ती के लिए बहुत भड़ी बात है और सर मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि जैसा कि मैं जानता हूं चैट वी सुरंदर वस को पूरे होने वाले हैं और पहली बार मैने देखा नेट्रव मार्केटिंग के अंदर की पहली बार कोई ऐसी सक्सियत एक निकल कि आई जिनों ने नेट्रु मार्केटिंग के जितने भी लीडर थे उन सभी को एक मंच पे लेके आए और सभी लोगों ने उस मंच पर आकर की experience से आज वो सभी लोग कम समय में बहुत बड़े अचीमेंट ले पा रहे हैं तो सर इसके लिए आपका बहुत बहुत दनेवाद तैंक यू तैंक यू सो मच अनुज आपका अनुभाव ज्यादा नहीं है लेकिन इस कम अनुभाव में जो आपने कीरतीमान बनाए हैं और ज से पहले जो कॉंप्लिमेंट्स आपके कमिंग सुन पर मिले हैं बहुत लंभी लेस थी कुछ मैंने उसमें लिखे हैं आपके साथ सेर कर रहा हूं सुमंत मिस्टा ने लिखा है नेटवर्क इंडस्ट्री के फिल्मी नायक सिंके हेस्टार हेर जिनका हेर स्टाइल वर्ल्ट फेमस है इस प्लेटफोर्म पे दिल से स्वागत राजेंदर कुमार सर्मा ने लिखा है आज सुरेंदर सर ने हमारी आवाज सुली है अनुसर क्वामंत्रित किया हम बहुत एक्साइटेड हैं सेशन के लिए मौनु यादव ने लिखा है आपके आने से CWSV चैनल पर नया धमा का होने वाला है आपके कीरतिमान सुनने के लिए हम बेसवरी से इंतिजार कर रहे हैं श्री धाकर्ड फोटोग्राफी ने लिखा है यंगेस्ट मिलेनियर अनुसर्मा जी का तोड नहीं चितोड तक और लास कोमेंट्स पढ़ रहा हूं मैं राहुल सर्मा का उन्होंने auri जैसे मेरी जिंदकी बदली हैं तो बहुत प्यार करते हैं एंसर लोग से आपसे और बहुत इंस्पार हैं अपने उपर भी काम करें जिससे कि हम लोगों के लिए काम कर बाएं मेरा ऐसा मानमा सब्सक्राइब ओक प्रेटर मारकेटिंग के अंदर जो भी कोई लीडर होता है और मैंने देखा भी है is aبहत नहीं है वो यह लोगों के लिए हो जाता है तो यह प्यार ही है जिसकी वजय से हम लोग अपने परिवार को कम समय देकर लोगों को का बहुत बहुत दिने बाद हाज जूड़ कर इतना प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच हमारे एक ब्रेंड नमेस्टर हैं लवकेश डागर जी तो उन्होंने बोला सर अनुस सर्मा जी के बारे में मैं यह दावा करता हूं कि जब आ जाएंगे ना तो चाह जाएंगे और बिल्कुल वैसा ही फिल मैं कर रहा हूं यहां पर आपके सामने बैठ के अनुस आप जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ना डेरेक्ट सेलिंग में यह कहा जाता है कि अगर आप अपनी डाउनलाइन को मोटिवेट करना चाहते हैं तो बस आप अपनी इंकम बढ़ा के उनको यह प्राप्त कर लिए अपना लेवल चेंज करके दिखा दीजिए तो वो उनको जो मोटिवेट करती है और उनकी साहता इस चीज से जो होती है उतनी साहता आप और किसी तरीके से नहीं कर सकते तो आपने बहुत सारी चीवेंट्स आपके पास में हैं तो अब तक का आपका सफर और उस सफर में जो आपने सबक सीखे हैं वो कुछ हम लोग जाना चाहेंगा सर में रहने वाला गेटर नडा से हूं मेरे फैमिली में पापा गोर्रमेंट जॉब मेरे ai मेरी फैमिली मे ज्यादे तर किसानी रहती हुई आई है और शेयर एधियर आपके मैं मिटल केलास तो मेरे भी तूम मिदल केलास थे हुआ Dir बढ़ा हो और जब बच्चा बड़ा होगा तो अच्छी एजूकेशन लेगा अच्छी एजूकेशन लेगा तो अब जब फैमिली में जादतर लोग गौर्णमेंट एमपलोई होते हैं तो उनका बी एक सपना होता है कि हमारा बेटा भी बढ़ा होके इसी काम को करें तो सर मे मेरा सुरू से एक सपना था जब मैं तैंथ के अंदर था मेरा भी एक सपना था कि मैं जॉब ना करके मैं कुछ ऐसा बिजनिस करूं जिससे कि मैं अलग अपनी पहचान बना सको मैं अपना एक अलग नाम बनाना चाहता था और वह भी मैं अपनी दंपे बनाना चाहता था तो म में एजुकेशन में बहुत ज्यादा जीरो हूँ, मैं तो भी बोलूगा, मैं सिर्फ 10 पिलस 2 हूँ, मेरा पढ़ाई लिखाए में बिल्कुल भी मन नहीं लगता था, मैं हमेशा एक चीज सोचता था कि स्कूल आज ना जाना पड़े, आज बारिस हो जाए, ना जाना पड़े हमारे स्कूल होता था, उसमें किसी की साधी लग जाए, तो चुट्टी हो जाती थी, और स्कूल में एक चीज दी देखी थी, किसी की आसपास में कोई बड़े आदमे की देहत हो जा तो वह भी चुट्टी हो जाती थी, तो हमारे लोकल अरिया में ऐसा चलता था, तो मैं आदमें कर लेगा, तो तो पर तेरी साधी हो जाएगा, तो ग्रेशन करने के लिए जो पड़ायी लिखाई में तँंग होता है तो उसके लिए जensation करना करना समसिते हैं कि सब्से आसन बी यहintersए रहता है तो मैंने के प्रप्रशिए हो गयी च्वयले कि स Japay पर मेरे उसके बाद कॉलेज आना बंद कर दिया मेरे पापने मुझसे कही वार बोला कि मैं तेरी गोर्मेंट जॉब लगवा देता हूं थोड़ी तयारी कर ले मेरा मन नहीं लगता था पड़ाई लिखाए में तो मेरे पापने दीर दीर मुझसे बोला भी कुछ तो कर जिसस करें, ब्रॉड-Bend CanX SEN SEAL करें, इंसूरेंस भी सेल किया. उसी बीच में मुझसे कमपणी का प्लान देखने का मौका मिला था, इस कमपनी से पहले मैं उस कंपणी में था, तो मैंने उस प्लान को देखा, समझा, मैंने काम करने का Decision लिया, और जिए मैंने काम करने का decision लिया तो उसके बाद मैंने वहापर काम किया लेकिन कुछ कमियों की बज़े से मैं वहापर लंबे समय तक काम नहीं कर पाया कुछ कमी मेरी रही या कंपनी की रही मैं काम नहीं कर पाया लेकिन 2016 सेप्टमबर में फिर एक बार मैंने एक नेट्ट्रक मार्केटिंग कंपनी को चुना, मैंने वाँ पर देखा, समझा, प्लान, प्रोड़ेक्ट क्या होते हैं, जो भी एक सिस्टोमेटिक काम होता है, वो मैंने समझा, समझने के बाद मैंने काम किया, और सर, सबा पां मुझे आज परसनली फील हो रहा है, कि मैंने सबाब पांच साल में क्या कमाया है, अगर कोई मेरे से पूछे, सबाब पांच साल में मैंने क्या कमाया है, तो मैं इक ही बात बूल सकता हूं, सबाब पांच साल में मैंने चैट भी सुरंदवस में आने का नाम कमाया है, इस से questions किया है comments में उन्होंने लिखा है उसको मैं पढ़ता हूँ रितेश यादव गुरुजी आप Mercedes Benz luxury car चलाते हैं तो आपको feel कैसी आती है और आपकी गाड़ियों की बड़ी कि साधी हुई थी टो मुझे साधी में एक बारिक मिली थी आपने देखा हुआ को इस टेनल बाइक आथी थी तो मुझे साधी में वो बाइक मिली थी और जब में independent काम कर तो जब कम्पनी में चला गया था पहले तो जब कम्पनी में चले जाते हैं तो हमारे जो घर के जो बुजरू लोग होते हैं उनके सोच होती है कि यह कंपनिया बेकार के काम होते हैं यह बेकार के धंदे होते हैं यह कोई काम नहीं होते हैं तो उसी पीच में मेरे और मेरे फा हो गया अपनी फैमिली को लेके वाइप को लेके अच्छा मेरे पैरेंट से रहते हैं गाम से मैं पंदरा किलोमेटर सहर में सिफ्ट हो गया परी चोक के पास तो मैंने वहाँ पर एक रूम लिया चारजार रोपे का रेंड था उसका मैंने वहाँ पर अपनी जर्णी मैं चला सकूंँ उसको सही से जब वो बाइक बंद हो जाती थी तो जान पहचान को को व्यक्ति मिलता था ना वह मेरे से पूछता था था जिर्ण में कुछ परॉला मागी है कभी यह नहीं बोलता कि देल खतम हो जा एक है कि ऑपने इज़ित अपने आत उती है तो एक बार आ है बहुत बार ऐसा में की अबर जोwise बाहर ओप two Re 평 कि अientos סकाने है होट 기셔야 है सबब 5 साल पेहले हुम हम हुओ भी इंट्रेंस पर ही था च्छा तो इतना कर्ज हो गया थथा मैंने अपनी बाइक उन्नी सहार ध lot अबाद उन्नी सह्महली करके एक विक्तिऌा बहुत जिया हाता ता मैंने उसको पैसे दे दिये दिए हुhm देने के बाद जो कि मैं इस कंपनी में बड़ा काम नहीं करूगा मैं सिर्फ इस कंपनी में बड़े लेविल पनी जाओंगा मैं नेट्रोग मार्कीटिंग इंडस्ट्री में कुछ ऐसा करना चाहता हूं जो लोग आज तक नहीं कर पाएं आज भी मुझस से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर क् तो मैं पां अपने सपने में कभी से कि पिटी थी? करने के सिर्फ 18 महीने के अंदर मैं Mercedes CLA में आ गया था सिर्फ 18 महीने में जब मैं उस आ गया तो फिर मैंने सोचा कि यार थोड़े दिन बाद नवमबर के अंदर करवा चोथ था मेरी वाइप मुझसे बोलने लगी कि आप मेरे लिए क्या लेकि आओगा इस करवा चोथ पर तो सर मैं आपको बताना चाहता हूं इस कंपनी को मैंने पांच परसेंट पर पैसा लेकर जोई किया था तो मैंने इंट्रेस्ट वाले वैक्ती से लेके उस पैसे से उस कंपनी को जोइन किया और उसके बाद जब मैंने वाइप से पूछा बताओ क्या चीए तो उन्होंने बोला कि आपने मुझे गहने वगएर तो सब दे दी कुछ ऐसा दो जो थोड़ा सा अच्छा भी लगे तो म में हम उजैन जाएं तो जायें के से तो मैं गाड़ी के बारे म गया फूर्चुनर लें लेने के लिए गया मैंने देखा तो में थोड़ा सा अपनी चोरी सुद्धंश होती है सर मुझे समझ में नहीं आए तो इसमें पे गाड़ी मुझे लॉंच वॉशु है अप से above सबcry की बात है ज्यादा पुरानी बात नहीं है तो मैंने एंजी एक्टर खरीद ली मुझे जाना मंदिर पांच लोग थे उसके थोड़े दिन बाद मैं अपने अप्लाइन के साथ गुड़गाउं में था और हम ऐसी घूम रहे थे तो उन्होंने बोला कि आओ उनुछ चलो कुछ चलते हैं सो रूम के अंतर तो मैं वहाँ पर गया तो मैंने वहाँ पर जाके देखि पूर सा गार और मैंने वहाँ पर पड़ कर देखी सर्थ मुझे या लगा यार एंड़ नेट्र मार्केटिंग में नहीं और है तो एक दो लोगों के पास है और उनके पास है जो बहुत क्या कोस्ट था गाड़ी की एक क्रोट मैंने बोला ये ले और इस गाड़ी को मुझे लोन कराना फिर ने उस गाड़ी को लिया और इस गाड़ी को मैं थोड़ दिन बाद वह लोन वगरा हों कि गाड़ी शुआ इस far ये ंदेग को धार ये ना मैं अपने काल॰ किया मैं औनको बोला कि सर मैं ऐसी गाड़ी चाहता हूँ कि जो जिस गाड़ी में बैठो ना तो लोग देखे। उन्होंने बोला कि तेरे पार पूरसा तो है लोग तो उसको भी देखते हैं, मैंने बोला सर ऐसा नहीं, जो इस इंडिया में कुछी लोगों के पास हो, जो इस इंडिया में कुछी लोगों के पास हो, चुनिंदा लोगों के पास हो, वो मैं गाड़ी लेना चाहता हूं, फि पिर मैंने बात करी, कराया, डॉकुमेंट दिये, उन्होंने मेरे घर पर आके वेरिफिकेशन करी, कि इनकी गाड़ी कहा खड़ी होती है, खड़ी करने के लिए जगे है, नहीं है, घर देखा, सब कुछ देखने के बाद, और फिर मेरे पास सारा S किलास भी आ गई, अब सोच मैं सेल नहीं करना चाहता, औरना मैं सेल करूँगा, घर भी इतना बड़ा बनाना पड़ेगा, फिर कि साथ गाड़ी आ जाएं, तो गाडियों का आपको सोक है, या आपने, इतनी गाड़ी जर्नली लेते नहीं है, कोई नहीं लेता है, मेरे सार सोक है, और मैं एक बात और मैं रुकूंगा नहीं, साथ भी नहीं रुकूंगा, आने वला समय में और भी, क्योंकि मैं पैसे को पैसा नहीं समझता, मैं पैसे को कागज का टुकड़ा समझता हूं, मैं जीवन जीता हूं, मैं आज में जीता हूं, कल में नहीं जीता, कल क्या होगा मुझे मालूम नहीं कल क्या हुआ मुझे मालूम नहीं क्यों क्यों कि दुनिया ने किसी की भी कीमत लगाई है ना कल क्या थे नहीं कल क्या होगे नहीं आज क्या हैं हम दुनिया में सिर्फ आज से जानती है हम कल क्या बनेंगे दुनिया को मतलब नहीं हम कल क्या थे दुनिया को मतलब नहीं हम आज से बात करते हैं और दुनिया में आज सही संबान देती है आज सही क्योंकि कोई आज में गाम में प्रदान है और प्रदान पांस सान निकल तो पूर दिया जाता है तो इस दुनिया में लोग है ना एक प्रजेंट में याद रखते हैं नहीं मेरा आप आपकी सोच और आपकी जो तरीका वो बिल्कुल सही है अनुज मैं उस पर कुशन नहीं को उठा रहा है लेकिन मैं जनरल बाचित कर रहा हूं डिरेक्ट सेलिंग में तो बिजनस जो आना पड़ाउन का बिजनस रहता है आज टीम अच्छा परफॉर्म कर रही तो बहुत बढ़ी आ कच खुल दर नहीं लगता है मुझे डर बिल्कुल भी नहीं लगता कल क्या होगा मैं आज में ही जीता हूं आज क्या है और मैं एक बात जानता हूं कि हम लोगों के लिए अच्छा कर रहे हैं क्योंकि नेट्रोकर जुनिया का पहला ऐसा सक्स है जो इस धरती पे बिरोजगार लोगो नहीं होगा यह इंडर्स्ट्री बहुत आगे तक जाएगी और हम जिस कंपनी में हैं अगर हमारे पास प्रोड़क्ट अच्छा है हमारा प्लान बहुत अच्छा है ठीक हमारा एजूकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है और हमारे सीनियर बहुत अच्छे हैं तो मुझे ऐसा सारी चीज़ें हैं जो आपको confidence दे रही हैं कि येस बिलकुल मैं मैं सही हूँ मैं सही डारक्शन पर हूँ आपकी जो inspiration है story में और especially इस episode को जो youth देख रहा होगा especially वो बहुत inspire हो रहा होगा कि अनुजी ने किया है मैं भी कर लेता हूँ मेरे को भी गाड़ियां चाहिए साथ गाड़ियां अनुजी सर्माने लिए तो मैं आठ लेकर दिखाता हूँ तो वैसी प्रेरित भी होते हैं लोग और काम भी करते हैं लेकिन success नहीं हो पाते सभी लोग तो जो youth specially direct selling में काम करना चाहता है बड़े सपने हैं उनके भी उनको क्या आप message देना चाहेंगे वो कैसे सकते हैं यूथ के बारे में एक ही बात बोलना चाहूंगा हमारे देश के अंदर 15 साल से लेकर 24 साल के जितने भी हमारे यंगिश्टर होते हैं वो हमारे इंडिया में जो population लगवा 18% के आसपास की है आज भी हम यह देखते हैं कि हमारे जो द 18 साल के हो चुके हैं और देश ने हमारी government ने हमको बोट डालने का अधिकार भी दे दिया है तो हमारी self responsibility बनती है कि हम एक जिम्मेदारी लें और अपना भविस खुद अपने हाथों से लिखें आज की डिट में लोगों को देखता हूं कि 18 साल के होगे 20 साल के होगे 25 साल के हर यंगिष्टर को पार्ट टाइम नेट्टर मार्केटिंग करनी चाहिए और अपने पेरेंट से बात बोल देने चाहिए कि पापा आप एक काम करें आप जो भी सैली ले रहे हैं जो भी हमारे घर की निकम है उस इंकम से आप घर के खर्चे चलाओ मैं अपनी पढ़ाई के निकाले और करे वहां से पार्ट टाइम किशिवी कंपनी से करे और करके वहां से पर्ट टाइम करें उससका सपना डॉक्तर बनने का ए Aleka direct जो भी शापना है उसका वो चाहए तो उसको सपना नहीं करनी है घुडीख करनी है नहीं पाट टाइम करके और इंकम लें भी आसे ऑपने गाने सकने को सकता है और आने वाले समय में अगर उसको लगता है कि नहीं नेट्रो मार्केटिंग उसको करनी है तो लाइफ टेम के लिए नेट्रो मार्केटिंग को कर सकता है लेकिन प्रोलम सरी आती है कि नेट्रो मार्केटिंग में युबा लंबे समय काम नहीं कर पाता है क्यों नहीं काम कर पा और किसी ने नेगेटिव कर दिया फिर रुक जाएगा, मेरी बात से मोटिवेट हो सकता है आपकी बात से मोटिवेट हो सकता है लेकिन घर में पापा ने मनया कर दिया तो फिर वाह पर ढूलो चाहता सर आपके सिस्टम के मादधेम से आपके चिनल के मादधेम से मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूं जो यंगई टर अपने पेर timer से जा के बात करते हैं कि मैं पिताजी को मैक्सीमी में यही ह Duchम औजुना पर शंबाद 25% में पिताजी अपने बच्चे पे विशुस्टी कर ल्चे कि थे तू काम्याब हो जाएगा हमारे पैसी आप विशशान नहीं कर सकते कि तू काम्याब होगा तो सकते स्पा जमाना बदल चुका है, मैंने भी यूटूब पे देखा आपने मेरे से ज्यादा देखा है, आज की डेट में पांस साल, दद्दस साल के बच्चे, यूटूब के माध्यम से लाख हुरुपे कमा रहे हैं, चोटे-चोटे बच्चे, जमाना बदल चुका है, और हमारे देशो कोलना चाओंगा, यहां काम नहीं करोगे, कहीं न कहीं तो काम करना ही पड़ेगा, कहीं काम करोगे, तो बीस हजार, तीस हजार की सेल्ली मिलेगी, और बीस हजार की, तीस हजार की सेल्ली में, कभी लगजरी गाड़ी नहीं आती है, कभी पेंटाउस, विला, कभी नहीं आत सब लोगों को रोजगार नहीं दे सकते हैं। हमारा देश बदल रहा है। लोगों को अपने हिसाब से चलना पड़ेगा। और नेट्रोग मार्केटिंग को आज नहीं तो कल चुणना ही पड़ेगा। चाहे मर्जी से चाहे मजबूरी से करना तो पड़ेगा मान लिया डारेक्ट सेलिंग को करना पड़ेगा लेकिन डारेक्ट सेलिंग में अनुच सर्मा की तरह तहल का कैसे मचाएं अनुच सर्मा की तरह तहल का मचाने के लिए एक ही काम करना पड़ेगा सर बड़ी सोच डवल कभी भी सोच पाता आदमी सोस्ता कहां से है कोई भी लगपति आदम करोड़ो पती नहीं बनेगा सर心 कि को समय बिता नहीं कि करोड़ पति आदमी अरभपति तब बनेगा जब हो किसी अरभपति आदमी के साथ समय विताता होगा मैं इसर एक बात बोलना चाहता हूं हमारे देश के 95% लोग मैं उन से एक सवाल करना चाहता हूं कि आप जो बनना चाहते हैं आप अपना पिछले 30 दिन का डाटा पिचान परशन लोगों का जवाब आएगा नहीं जब हमने एक किसी करोड़ पती वेक्ति के साथ हम बैठे ही नहीं है तो हमारी सोच कहा तक डवलप होगी होगी नहीं हम लगपती है हमारा संपर किन लोगों से नीचे वाली लोगों से तो हम क्या समझते हैं हम खुद बहुत बड़े हैं और जब हम समझ लेते हैं कि हम बहुत बड़े हैं हमने बहुत ज़्यादा कमा लिया है और हमारी सोच बहुत बड़ी है तो हम कभी बड़ा नहीं बन पाएंगे और नहीं बड़ा सोच पाएंगे बड़ा आजमी तब ही सोच सकता है जब अपने से बड़े अप से कामियाव आदिमी की संगत में जीवन भर रहेगा और उस वेक्ति के साथ बैट के समय बिताएगा और अच्छे माहौल में बैटेगा तो उसकी सोच बहुत ज़्यादा डवल अप हो पाई मैं कभी भी सर मर्सडी सीयले नहीं ले पाता कभी नहीं ले पाता मैं जिनकी टीम में काम करता हूं उन्होंने मेरे से पहले जैगवार ली जब उन्होंने मेरे से पहले जैगवार ली तो मेरे मन में एक सवाल आया कि अगर मेरा अप्लाइन जैगवार ले सकता है तो रिस्क त प्लाइन के साथ समय बिताता हूँ और उनसे बड़ी सोच लेता हूँ कि मुझे बडρά काम करना है. तो बड़ी सोच अब जो लोग बड़ा काम नहीं कर पा रहे हैं वो अपने आपसे सवाल करें क्या वो अपने से कामियाव लोगों के साथ बैट पा रहे हैं नहीं हो बैठ ही नहीं पा रहे होंगे और अगर कामियाब होना है तो अपने से बड़े व्यक्ति के साथ बैठना पड़ेगा और जो हम बैठेंगे तो सोच डबल अप होगी और जब सोच डबल अप होगी तो तहल का सर ओटोमेटिक बाला उसके लिए बेसिक चीज ये है बड़ी सोच मालब लोगों से आप मिलें उनको सुनें उनकी किताबें पड़े बड़े लोगों के एस्सोशेशन में कहीं रहना बहुत जरूरी है बड़े लोगो अपने सक्राइब अपने से कही गुना ज्यादा कामियाग का मतलम मैंने कमाए लाक और मैं बैठ रहां दो लाक वाले के पास तो भी नहीं होगा लाक वाला करोड़ पती के साथ बैटे तब बड़ी सोच पाईगी गरेट गरेट घर उसके बाद मैं बहूत सारी चीज़न ईए लेकिन आपने जो मूल है जो बेस है वह आपने बता दिया हमारे साथ में सेर खिया ढै merry कि बहुत सारे प्रशन है वीवर्स के कुछ प्राशन मैं लेना चाहता हूं और सबसे पहले मैं प्रशन दे रहा हूं सोलान की संजना कम टाइम और कम एज में नेट्वर्क मार्केटिंग में सक्सेस्फुल कैसे हूं देखिए कम टाइम में और कम एज में सक्सेस्फुल होने के लिए सबसे पहले हमें यह देखना पड़ेगा हम जिस कंपनी को चेन करते हैं, उस company के product की quality क्या है, उस product के market में demand क्या है, उस product के market में demand है, तो आप अच्छा achievement ले सकते हैं, आपके plan में अगर दम है, company के plan में अगर दम है, तो आप अच्छा achievement ले सकते हैं, अगर उसके साथ साथ भी आपका applyne बहुत दमदार है, applyne की सोच बड़ी है, और apply आपको दंदारी के साथ सपोर्ट कर रहा है तो भी आप कम समयमा चीमेंट ले सकते हैं और आपकी company का education बहुत दंदार है और आपकी company का system सिर्फ आपको हमेशाब credit करता है कि सीखो और अपनी डाउन लाइन को सिखाओ तो आप कम समयमा चीमेंट ले सकते हैं लेकिन फिर भी ल अपने mind को set नहीं कर पाते हैं, self depend नहीं बन पाते हैं कि मुझे करना है, बहुत तारे लोग इस धारती पे मैंने देखा है, वो लोग depend किसी पर हो जाते है, applying पे, यह downline पे, यह business जो है अपना है, ना यह upline का है, ना यह downline का है, है पहले हमें कुद अपने आप से बात करनी पड़ेगी कि मैं दोजारि कि अगे डिविसमें कहां जाना चाहता हूं मेरा घुद के आउए अ अरों पर चाप करता है मैं बड़े साथ कि उसकता है यही कर हो ऑठ चाहिए और और बड़े का आदा भी बहुत बड़ा होता है तो आदमी सोचे बड़ा जी वो एक कहावत है कि अगर आप तारों को छूने की कोसिस करेंगे तो हो सकता है कि आप एक भी तारा नहीं छूपाएं लेकिन ये तैह है कि आपके हाथ कीचड में नहीं सुनेंगे बड़ा उठाने के लिए क्या करें ये बहुत अच्छा सवाल है और मेरा ऐसा मानना है कि नेट्र मार्केटिंग में ये सवाल ज्यादा ता लीडरों का होता है देखिए जीवन में एक ही बात बोलना चाहूंगा इस धरती पर ऐसा कोई भी सक्स नहीं है जो उठा हो और गिरा ना हो या गिरा हो ये अगर उसने कोशिस करी हो उठाना हो मेरा ऐसा मनना है कि किसी भी लीडर का बिजनिस कितनी बार भी जीरो हो जाए अगर उसके अंदर एक चीज़ जिन्दा होनी चाहिए सिर्फ एक चीज़ जिन्दा होनी चाहिए उस चीज़ का नाम है उसका सेल्प जिन्दा है ना, तो बिजनिस चाहे कितनी बार भी जीरो हो जाए, वो दुबारा उठाने की चंता रखता हूँ, होता क्या है, जिसका भी बिजनिस जीरो हुआ है ना कभी भी, और आज जोइन किया, एक साल बाद जीरो हुआ, तो उस दिन वो बैटके सवाल करे, कि जब मैं इस कंपनी में आया था, जब मेरी आईडी जीरो से लगी थी, मेरे डाउन लाइन में कोई भी नहीं था, जब मैंने एक साल में इतनी टीम बना ली, और फिर मेरी टीम दुवारे जीरो हो गई, और एक साल में जो मैंने टीम मनाई है, एक साल पहले ना मुझे प्लान देना तो मैं दुवार है अगले एक साल में इसका दस गुना टीम दुवार है बना सकता हूं क्योंकि मेरे अंदर वो छमता है जो एक साल पहले नहीं थी तो आदमी का बिजने कितनी बार भी जीरो हो जाए जिन्दा है तो आदमी उचाई पर दुवारे चला जाएगा और जिसका सेल्फ कॉन्फिडेंस जा चुका है उसका अपलाईन भी आ जाए उसको दुवारे नहीं उठा पाएगी बना बिजनेस जीरो हुआ है एक्सपिरियंस है वो गेंड मैंने किया है तो उस कॉन्फिडेंस के साथ हम आगे बढ़ सेल्फ कॉन्फिडेंस जिन्दा है तो सर दुवारा उठेगा पका उठेगा अंतिम प्रशन ले रहा हूं अनुच जी यह अंकित कानपुर से हैं इनका प्रशन है कंपनी का प्लैन दिखाने से पहले क्या सावधानी अपनानी चाहिए देकि सर कंपन हमारा प्लान बाद में देखता है पहले वह हमको देखता है मैंने लोगों को देखा है नेट्रु मार्केटिंग में काम करते हैं नॉर्मल ड्रेस में ऐसे चले जाते हैं नीचे जीन्स है या उपर साथ है वो मैच नहीं कर रहे हैं उनका ड्रेस कोड मैच नहीं कर रहा है ठ मैं आज आपको एक ऐसा बिजनिस प्लान दिखाना चाहता हूं, जिससे आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव आएंगे, आप भी आने वाले समय में सफल हो जाएंगे, आने वाले समय में आप भी कुर्डप्रती बन जाएंगे, तो शुरुस प्लान को देखने से पहले सामने वाला व्यक्ति किसी को देख रहा है वो है हम वो पहले ये चेक कर रहा है, हमको ये देख रहा है कि जो हमें सफल करना चाहता है क्या ये ओल्लेडी सफल है और सफलता कभी भी जेव से नहीं होती है सफलता पहले आदमी क्या देखता है हमारा dress code, हमारा dress code कैसा है, आदमी का dress code proper हो, आदमी के जेब्स में क्या है, क्या नितों कोई मतलब नहीं है, मतलब आदमी ने TONN पैन लगा रहे का ओ, लिखा, पड़ा लिखा है यह, पैन है तो ben 친구ा है, इसका मतलब यह कर पड़ा लिखा आदमी है, このaja time didn't get done so मतलब टाइम देखना जानता है. सेडूल है. तो आदमी को सबसे पहले अपना ड्रेस कोड प्रॉपर रखना चाहिए. जब प्लान दिखाना जाए. उसके बाद आदमी को अपना बैग वो अच्छा रखना चाहिए. बैग के अंदर आपकी कंपनी का जो टूल्स है. वो अच्छा होना चाहिए. प्रॉपर साप सुतरा होना चाहिए. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है सर. उनको जोईन होगे किसी कंपनी में जोईन हुए दो साल. दो साल पहले प्लान फोल्डर खरीदा था. पहन भी नहीं होता है. उसकी घर में जाके पहन मागते हैं, भाई साप पहन लाना. डायरी प्रॉपर नहीं होती है. भाई साप कोई पेच देना लिखने के लिए. मैं आपको समझाना चाहता हम. तो दोस्त मेरे एक ही कहना है, सबी लोगों से, मेरे सबी साथियों, सबी दोस्तों से. प्लान दिखाने से पहले, सबसे पहले आप अपने आप में बदलाव करें. क्योंकि सबसे पहले आप टूल्स हैं. आप हैं टूल्स. आप अपने आपको मैंटेन करें. और मेरा ऐसा मानना जो दिखता है वो दिखता है आप अपने आपको चेक करें कि आप कैसे दिख रहे हैं आप अपना मॉवाइल चेक करें आपके पास मॉवाइल ब्रांड कौन सा है आपके पास लैप्टॉप कौन सा है जो दिखेगा वो भीकेगा तूल्स है हमारे और जब कि आरहें पर होंगे क्योंकि सांबने वाले सांदे बढ्रेह में चोटा एंडा कि अमी ड्रेस को देख तो एक्षेप्ट घनी करेगा और फिर वह एक बात बले का मैं सोचके बता हूंगा और अdar मेरा ऐसा मान आज मैं कोई भी आप मिघ आप में सोच पे नहीं बताता आ यह क् क्या सोचेगा आदमी कुछ नहीं सोचता है अगले इंसा पौन उताना बंद कर देता है क्यों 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 कि जो वेक्ती बैठा था वो पर्सनल्टी ठीक नहीं थी तो प्रोपर नहीं था तो प्लान देखाने से पले ड्रेस कोड देखें उसके बाद सामने वाले के घर जाए जब पानी आपके पास आता है तो पानी को सही से पिए बहुत सा लोग गलती करते हैं पानी को पीते हैं इधर भी पानी निकलता है उनका ड्रेस कोडी पूरा पानी से खराब हो जाता है बहुत सा लोग घरों में चाय आती है तो चाय पीते है तो चाय पीते है तो चाय पीत सामने वाला देख रा है कि मैं जिस वक्ति के साथ काम करना चाहता हूं, जिस वक्ति के साथ भविष्य लगाना चाहता हूं, क्या है सही है? और जब belongsफाना अपना दिखाते हैं, तो आई-कॉन्टक्ट अपना सही रखें, कॉन्फिडेंस अपना सही हो, कॉन्फिडेंस, क्या जो मानना यह है, आदमें प्लान बाद में देखता है, पहले आपका कॉन्फिडेंस देखता है, कि आप जो समझा रहे हैं, उस बात पर आपको कितना बिलीव है, सामने वाले ने पूचा कि भई इस प्लान से क्रोडपती अब भी अब बन जाएंगे अब सर अब मुझे बताई किया इस बात से सामने वाला एक्ति जॉइन कर लेगा अजब आज महीं का जाके प्लान दिखाए, बिल्कुल बिंदास होके, और यह समझ ले, कि सामने वाले को कुछ नहीं आता है, सामने वाला कुछ नहीं जानता है, और मैं एकी बात बोलना चाहूंगा, आप जब प्लान दिखा रहे हो, तो आप कोई सब कुछ आता है, सामने वाले को कुछ नहीं और जब आपको कुछ नहीं आता है, वाला कोई सवाल करे, ये क्या था, अगर आपको भी नहीं मालुम है, तो सर ऐा की बात बोलनी है, सब्सक्राइः आप तो पड़े लिखे इंसानों, आपको मालुम होगा, ये क्या है, तो जानते हैं, सर अच्छेहां, हमारे साथ भी बहुत बार ऐसा हुआ है कुछ इंगलीस में ऐसे सब्द होते थे जो हम पर नहीं आते थे तो लोग हमसे पूस थे तो हम बोलते सर आप तो खुद पड़े लिखें आपको तो आता होगा तो बात क्या करें जब आप कई फस रहे हैं ना कोई दिक्कत नहीं नर् हमारा एक सवाल है हमने स्कूल में जाते थे के से 35 म Punkt मैक्सिमार पाली समेंट तक ही एक टीचर में से ख्लाँड देते थे तो प्लान दिखाओ उसके family member के साथ बैठे कि पैसा कौन देगा प्रोड़क्त करिदने के लिए पैसा कौन देगा family member तो वहां बैठे के दिखाएं और मेरा ऐसा मानना है कि अगर ऐसे तरह से प्लान दिखाए जाए तो जल्ट आने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है अपने बहुत विस्तार में इसके बारे में बता है और बहुत इंग्रेजी में कहावत है इस सामने वाला व्यक्तिकर आपको पसंद करेगा तो फिर वह आपकी चीज़ को भी पसंद कर लेगा आपके प्लैन को पसंद करेगा और एक और कोटेशन है सेलिंग में वीवर्स के लिए अपने प्रशनों के जवाब दिये वीवर्स के और हम लोग उमीद करते हैं आप इसी परकार से बहुत तेजी से आगे बढ़ते रहे हैं मेरी एक ओडियो थी जब मैंने सुराइब की बिजनस में जी उसका नाम था 45 साल या पांस साल जी और उसमें इस नहीं चीजों के बारे में जिकर था कि या तो आप 45 साल टैडिशनल बिजनस कीजिए जोग कीजिए या आप पांच साल डारेक्ट सेलिंग में मन लगाके काम कर लीजिए तो फिर आप उसका प्रफेक्ट एक्जामपल हैं पांच साल में आप चीज़ों का इंज्वाय कर रहे हैं अदो मैं एकी बात बोलता हूं स्टेज पर यह कर लोगों के पास मिल पाते हैं अगर आदमी यंग है तो रिच नहीं है और रिच है तो रिटार नहीं है ठीक है और रिच है तो भी यंग भी नहीं है बहुत सा लोग ऐसे रिच भी है लेकिन यंग भी नहीं है पैसा बुढ़ापर में आता है जब हरी दौर जाने का टाइम होता है तब पैसा आता है और मेरा मानना है कि हर चीज स यह लिए नहीं आएगा आज हमारे खिलोने हमारी लगजीरी गाड़िया होती है बहुत बढ़ी है बहुत बहुत धन्यवाद आपने सर्मेनिक आला हमारे लिए हमारे वीवर्स को इस्पेश्ली यूथ को आपने बहुत इंस्पायर किया इसी प्रकार से आगे मौके मिलते रह बहुत बढ़ी सब्सक्राइब करेंगे बैल आइकन दबाएंगे ताकि नोटिफिकेशन आपके पास में आते रहें फिर मिलेंगे, किस से मिलेंगे वो तैह होगा अगले मंगलवार को बहुत बहुत धन्यवाद अपना प्यार देने के लिए सहयोग देने के लिए और इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते रहेंगे इंडस्ट्री को आगे बढ़ाते रहेंगे अपना ख्याल रखेगा थैंक्यू अगर आपने अभी तक चैट विट सुरेंदर वट्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें जिससे आपको आने वाली सभी वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलें और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें वीडियो को जादा से जादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें